किया आपने खा लिया है नहीं तो ये लो ये किसी फिर्म का डायलोग किया किसी कविता की पंक्ती नहीं बलकि लॉक्डाउन की इस इस्तिकी में उन मददगारों के मुझ से सुनने को मिल रहा है जो असहाय और जुरतमंदों की निस्वार्थ रूप से सिवा में लगे हैं कोई भूखा नहीं सोई इसलिए सोसाइटी हलपर गुरूप के सदस्यों ने क्या आग दी है अपनी नींद और परिवार को और जूट गए हैं असहाय लोगों की सिवा में कई जगा पे बारिस आने की वज़े से बार जैसी स्थिती उत्पन हो चुकी है कई ऐसे गरीब और लचार परिवार हैं जिनको करोना के साथ साथ बार जैसी स्थिती का भी सामना करना पर रहा है उनके पास आय का सोत भी नहीं है जिससे की वो अपना भरन पोशन कर सके वैसी स्थिती में सोसाइटी हेलपर ग्रूप की टीम अनास पहुचाने का काम कर रही है ताकि उन्हें किसी तरकार से इस मामारी में दिक्कत ना हो कई लोग तो ऐसे भी हैं जो चौकी बास के सहारे गुजार रहे हैं और पारिस का पानी का सामना कर अपना जीवन बिता रहे हैं ऐसे लोगों तक सुसाइटी हेलपर ग्रूप की टीम हर संभो मत तोचाने का प्रयास कर रही है कोई भी भूखा पेट मा सोई इसी उद्देश के साथ ये लोग दिन रात सहर के विभीन छेत्रों में भर्मन कर रहे हैं एक तरफ जहां देखा जारा की बर्तमान समय में कोरोना के मामारी बहुत तेजी से फैल रही है हमारे देश में बिहार के विभाणििर में कई ऐसे इलाके हैं जहां पे प्रयास है कि उन जवब पर मत पहँचाई है जान लोग करोणा के सिकार है साथ साथ वहाँ वैसे बेखती है जो घर से नहीं निकल सकती है, जो आये का कोई श्रोत नहीं, बारी से उनके घर पे पानी जारी हूँ, आप एक बारी सिस्तिती बन चुपी है, हमारा पुरी टीम के परियास था कि क्यों नहीं उन्ट पास, के मार्किट में धूम मचाने के लिए आपके शहर सिवान में आ गया है दास एलेक्ट्रोनिक्स, जहां पर आपको मिलेगी हर प्रकार की नंबर बन ब्रांडड वस्तुएं, जिसमें मॉडलर स्विच, टेबल फान, सेलिंग फान, फैंसी लाइट्स, आदी प्रकार की में उपलब्ध रहेंगी, तो फिर देर किस बात की, आज ही पधारिये दास एलेक्ट्रोनिक्स, एन आर मार्किट, शॉप नमबर टू, एन त्री, महादेवाद, नियर्शिव मंदिर सिवान